समसान से आने के बाद ये काम भूलकर भी ना करें। समसान से लोटते वक्त पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए। इसे से आत्मा का मोबंग होता है और उसके अंतिम सफर में परिशानी आती है। सभी को मुरत वक्ति के मुख्ष के लिए तीन लकड़ी दाएं हात में और दो लकड़ी बाएं हात में लेकर पीछे फैंकना चाहिए। समसान से आने के बाद लोहा, अगनी, जल और पत्था इसपस करने के बाद घर में परिवेश करना चाहिए। पुराणों के अनुसार मु से कम ग्यारा दिन तक मुरत वक्ति के नाम एक दीपक घर के बाहर जलाना चाहिए। अंतिम सस्कार के बाद घर लोटने पर सभी व्यक्तियों को दांतों से नीम को चबा कर फैंकना चाहिए। इससे हिंदू धर्म के अनुसार जीवात्मा उत्तम सरीड को प्राप्ति होती ह अंतिम सस्कार में सामिल होने के बाद घर पहुंचने पर मिर्च को दांतों से चबा कर तोड़ना चाहिए। इसके बाद ही किसी अन्यवस्ति को चुना चाहिए।